तो क्या अच्छे कर्म से बुरे कर्म खटते हैं? उपर कोई मैनेजर बैठकर आपको मैनेज नहीं कर रहा है। कर्म का मतलब है कि आप समझते हैं कि अपने जीवन का स्त्रोत आप खुद हैं। क्या आप ये सनुश्चित करेंगे कि आपके द्वारा जागरू कोकर किये गए काम आपके जीवन का भागे तै करेंगे। ये आपको तै करना है। सद्गुरू कर्म से जुड़ा एक प्रश्न है। तो क्या अच्छे कर्म से बुरे कर्म कटते हैं? आपने आज क्या किया? मैं अपने बारे में नहीं पूछ रही हूँ, मानवता के बारे में और क्या हमारे जीवन पहले से तै है या हम इसे कर्म से बदल सकते है और अच्छे कर्म क्या होते है? पहले इस शब्द को समझते हैं, मुझे पता है ये अंग्रेजी का हिस्सा बन गया है कर्म अब एक अंग्रेजी शब्द है कर्म शब्द का मतलब है काम आप यहां बैठे हैं, यहां शारेरिक गतिविदी हो रही है, मानसिक गतिविदी हो रही है भावनात्मा गतिविदी हो रही है और उर्जा गतिविदी हो रही है हम सभी में चाहे आप जगे हो या सो रहे हो कर्म के चार आयाम हर समय होते रहते हैं आज सुबह जागने से लेकर उस बुरे कर्म के इलावा जवाब ने किया आपको बताने की ज़रूद नहीं है सुबह जागने से लेकर अब तक कुछी घंटे हुए चार आयामों के कर्म का कितना हिस्सा आपने चेतनता से किया क्या मुझे उत्तर देना है? मैं अपने काम करते हुए जागरुक नहीं थी, वे बस होते गए मैं कह रहा हूँ कि लगबग हर इंसान के लिए ये एक प्रतिशत से काफी कम है अगर आप पूरे दिन को देखें, तो ये एक प्रतिशत से काफी कम है तो जब आपके 99 प्रतिशत काम संयोग से हो रहे हैं या चेतन्ता में हो रहे हैं, आप बस ये कीजे, आप यहाँ गाड़ी चलाइए, यहाँ ट्राफिक काफी धीमा है, यहाँ ये प्रयोग करना सुरक्षित है। 99 प्रतिशत समय बस आखें बंद करके ऐसे बैठिये, और बीच-बीच में स्टेरिंग समभालिये। देखते हैं पांच मिनिट में आप कहां होंगे। यही दुरगटना है इंसानी जीवन की, तो आपको यह समझना चाहिए, कि यह सबसे गहरा आयाम है, पूर्वी सब्विताओं का, हमने आपको बताया कि आपका जीवन आपका कर्म है, यानि आपका जीवन आपने बनाया है, कोई मैनेजर नहीं बैठा है, मैं आपकी बात न आपका जीवन आपका कर्म है, आप इसे जैसे चलाते हैं, यह वैसे ही चलता है, ना कि किसी और की तरीके से, सिर्फ इसलिए कि 99 प्रतिश्वत से जादा अचेतन तरीके से हो रहा है, ऐसा लगता है कि कोई अन्य शक्ति आपको चला रही है, सभी बुरे ड्राइवर ऐसे हो गया, और मेरी कार टकरा गई, नहीं बस आप एक बेकार ड्राइवर हैं, तो जीवन के मामले में भी यही सच है, जीवन में भी यही सच है, हम आपको हर समय याद दिलाते रहते थे, इस पीड़ी में एक हो गया है, आपकी मा या दादी की पीड़ी में उठते बैठते वे क कर्म, प्रारब्ध, मुक्ती, मोक्ष कहती थी, ये रोजाना की बादची थी, ना कि आध्यात्मिक चर्चा, हाँ या ना, हर दिन, अब समय आ गया है कि आप उसे वापस लें, क्यूंकि कर्म का मतलब है, आप खुद को याद दिला रहे हैं, कि हर चीज जो मैं कर रहा हूं और नहीं कर रहा हूं, वो मेरी बुनियादी जिम्मेदारी है, अगर आप मुझसे पूछें, लोग मुझसे पूछते रहते हैं, मैंने कुछ समय तक इसके बारे में सपश्ट नहीं कहा था, पर कुछ लोग पूछते रहते हैं, तो इन दुनों में उन्हें बता रहा हूं, मिशन क्या है? वे पूछते हैं, मिशन बस यही है, धर्म से जिम्मेदारी की और, आपको लगता है कि यह वहाँ है, नहीं, यह यहाँ है, कर्म का यही मतलब है, कि आप समझते हैं कि आप ही अपने जीवन का स्त्रोथ हैं, क्या ब्रह्मान में कोई अने शक्ति काम नहीं कर कर रही है, लेकिन उसका उपयोग करना भी आपका काम है, वरना क्या मतलब है? तो कर्म का मतलब है, आपका जीवन आपने बनाया है, कोई और चीज तै नहीं कर सकती, अगर आप अपना शरीर अपने हाथों में ले लें, मान लिजी अपने भौतिक शरीर पर आपको कुछ मह तो 15 से 20 प्रतिशत जीवन और भागे आपके हाथों में होगा। अगर आप अपनी मांसिक प्रक्रिया को अपने हाथों में ले लें, 50 से 60 प्रतिशत जीवन और भागे आपके हाथों में होगा। अगर आप अपनी बुनियादी जीवन उर्जा को अपने हाथों में ले लें एक सो प्रतिशत जीवन और भागे आपके हाथों में होगा हर युवा को इस आयाम की खोज करनी चाहिए इससे पहले कि आप दुनिया में जाकर दूसरों को परिशानी दें हाँ ये बहुत महतुपूर्ण है लेकिन सुबह के बुरे कर्म को कैसे ठीक करें आपको समझना होगा कर्म कोई इनाम या सजा का सिस्टम नहीं है ये बस आपके अंदर बची हुई यादाश्त है हर चीज, हर विचार, हर भावना, हर काम, हर गतिविधी जो आप करते हैं किसी रूप में इसमें रिकॉर्ड हो जाती है ये यादाश्त एक रुजान बनाती है आपके लिए क्योंकि इतनी जादा यादाश्त एकटा हो गई है ये सॉफ़वेर की तरह है आप अचेतन सॉफ़वेर लिख रहे हैं हर पल, अगर आप यहां से वहां तक चलें मैं कहूंगा यहां कम से कम 25 अलग अलग तरह की गंध हैं आप जागरूक नहीं है जब तक कि बहुत तेज गंध ना हो किसी रूप में तेज, सुगंध या दुरगंध तब आप ध्यान देंगे वरना आप ध्यान नहीं देंगे आप देखेंगे अगर एक कुट्टा आता है तो वो बस पता लगा लेता है आपने क्या किया है, क्या नहीं किया है अच्छे और बुरे कर्म सा पता लगा लेता है खाया ना आप भी जागरुख हैं आपका सिस्टम भी उसका बोध पाता है क्योंकि आपका Neurological सिस्टम कुट्टे के Neurological सिस्टम से कहीं ज्यादा बहतर है क्या आप सहमत हैं? कुट्टों को पसंद करने वाले लोग इंसानी Neurological सिस्टम किसी भी प्राणी के neurological system से कहीं ज़्यादा विखसे थे, आप भी काबिल हैं, पर दिमागी गतिविदी की वज़े से आप उसे चूक जाते हैं, आप एक काम कीजे, बस जाकर कुछ समय जंगल में रहे, आप देखेंगे कि अचानक से आपके सूंगने की काबिलियत, आप सब कुछ नहीं है, ना बारिश, ना कोई संकेत, ना बादल, कुछ भी नहीं, विबस ऐसे करेंगे, और कहेंगे आद बारिश होगी, और बारिश होती है, क्योंकि वादावरन में बदलाव हो रहे हैं, तो इस अचेतन प्रकृति की वज़े से, अगर आप वहां से यहां आते ह तो उधारन के लिए ये सारी 25 गंदें सिस्टम में रिकॉर्ड हो जाती हैं, और इसी तरह देखी गई चीजें, सुनी गई ध्वनियां, रिकॉर्ड, रिकॉर्ड, रिकॉर्ड होती हैं, तो जैसी चीजें आपने अंदर ली हैं, आप धीरे धीरे एक अचेतन रुज़ान बना लेते हैं, अचानक आपको ये पसंद आने लगता है, कुछ और नहीं, क्योंकि आपने वैसी सूचना अंदर लिये, ये रुज़ान पारंपरिक रूप से, क्योंकि आपने गंधों की बात किये, पारंपरिक रूप से हम इने वासना कहते हैं, वासना बहुत अच्छी कभी वैकती है, क्योंकि वासना मतलब गंध, तो गंध के आधार पर आप उसी तरह का जीवन अपनी ओर खीचते हैं, या आप उस दिशा में जाते हैं, वे यही कहना चाहते हैं, लेकिन मुख्य रूप से इसे आधुनिक शब्दों में कहें, तो आप एक अचेतन तो क्या आप अपने द्वारा किये गए अचेतन कर्मों को अपने जीवन की प्रकृति या भागे तै करने देंगे, या आप ये सुनिश्चित करेंगे, कि आपके द्वारा किये गए चेतन काम आपके जीवन का भागे तै करेंगे, ये आपको तै करना है.